I have read the book का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। आई हैव के बाद जो वर्ड लिखा हुआ है R E A D read, इसको सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म में रेड बोला जाता है। स्पेलिंग सेम होती है और रीड की यानी कि सेकंड फॉर्म होती है रेड और थर्ड फॉर्म भी रेड होती है, स्पेलिंग वही रहती है, बोलने में सिर्फ फ़र्क आता है। तो I have read the book का मतलब हुआ कि मैंने इस किताब को पढ़ा है या मैं इस किताब को पढ़ चुका हूँ। ध्यान रखिएगा, रीड की सेकंड और थर्ड फॉर्म की स्पेलिंग सेम होती है लेकिन pronunciation अलग होता है। सेकंड और थर्ड फॉर्म को हम रेड बोलते हैं, यानी कि रीड, रेड, रेड।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।